चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं आज शनिवार स्पेशल लंच थाली। स्पेशल तो नहीं कहूँगी, सिंपल थाली है, लेकिन स्वादिष्ट थाली बनाऊँगी। और फुल वीडियो में आप लोग प्लीज़ बने रहिएगा, क्योंकि जो भी थाली की रेसिपी जो है ना मैं शेयर करती हूँ तो कई बार ऐसा कमेंट्स आ जाता है कि प्लीज़ रेसिपी भी बताएं, तो आप लोग देखिए ज़रूर, क्योंकि दो सब्जी चाहे बचका उसकी रेसिपी मैं ज़रूर शेयर करती हूँ। तो हमेशा की तरह मैं बना रही हूँ दिन की लंच थाली में दाल चावल, उसके साथ और क्या क्या मैं बनाऊंगी तो वीडियो के एंड तक बने रहेंगे। और आज जो मैं बचका बना रही हूँ ना, तो ये है मुनगा फूल और सहजन भी बोलते हैं। आप लोग क्या बोलते हैं ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। हम लोग मुनगा भी बोलते हैं, सहजन भी बोलते हैं, तो यहाँ पर सोटी बोलते हैं। हाँ, तो मिस्टर वर्मा बोल रहे हैं कि सोटी भी बोलते हैं। और ये मिस्टर वर्मा लेके आ गए थे, गए थे मेरे घर, यानी कि मायके, यानी कि अपना ससुराल गए थे, तो वहीं से मेरे घर में मुनगा का पेड़ है, तो बहुत सारे फूल वहाँ से लेके आए थे। तो मैं सोची कि चलो आज की थाली में दिखा देती हूँ ये रेसिपी। तो हमेशा की तरह यहाँ पर बना रही हूँ दाल, और दाल में दो किलो अरहर में आधा आधा किलो मूंग मसूर मिला करके रखती हूँ। मैं हर वीडियो में बोलूँगी, क्योंकि हमारे बहुत सारे आप लोग नए फैमिली भी बनते जा रहे हैं। और देखिए बनाते तो सब लोग हैं, लेकिन अपने अपने किचन में थोड़ा सा जायका अलग होता है, लोग अपने अपने तरीके से बनाते हैं। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंस बात मैं आज दाल की बताऊंगी। ये वाइट वाला जो फेन रहता है ना, दाल को डाल देंगे ना तो देखिए ये उजला उजला फेन रहता है ना, तो इससे यूरिक एसिड बहुत बढ़ता है। तो आग, अगर आप पतीले में बनाते हैं या कुकर में भी बनाते हैं ना, तो बिना नमक डाले जब दाल में बॉयल आ जाए ना, तो इस तरह के जो फेन होते हैं ना उसको ज़रूर निकाल दे, बहुत ज़्यादा यूरिक एसिड इससे बढ़ जाता है। तो ए, खाना के साथ साथ थोड़ा बहुत टिप्स भी मैं बताऊँगी कि देखिए खाना जो होता है ना बहुत शुद्ध रूप से बनाना चाहिए। बहुत कम आप खाना बनाइए, स्वादिष्ट बनाइए, साफ़ सुथरा से बनाइए। तो हमेशा की तरह दाल में बस सिंपल हल्दी और नमक डाल करके बनाती हूँ, और उसमें मैं डाल दूँगी आलू छील करके। और ये जो आलू है ना, तो चोखा तो बनता ही है। और बहुत सारे हमारी सिस्टर का भी कमेंट्स आ जाता है कि चोखा तुम लोग क्यों बनाती हो रोज़। तो देखिए बिहारी dal bhat chokha तो पूरे वर्ल्ड में फेमस है, बिना चोखा के कोई थाली मतलब जायका ही नहीं लगता है। और उसके साथ यहाँ पर बना रही हूँ चावल। तो चावल मैं गर्म पानी, जो चावल का पानी चढ़ाती हूँ तो गर्म पानी से ही धोती हूँ, तो बहुत सारा स्टार्च भी निकलता है। देखिए ये सबसे क्या होता है ना कि फैट भी बढ़ता है। तो छोटी छोटी इसके टिप्स को भी आप लोग फॉलो ज़रूर करें अगर किचन में खाना बनाते हैं तब। और ये मतलब जो है ना, ये बॉयल चावल है, सोनाकुटी चावल है, लेकिन बस एक उबाल में ये पक जाता है। ये पेट के लिए काफ़ी डाइजेस्ट होता है। और अरवा चावल वगैरह खाते हैं ना तो थोड़ा ही खाइएगा तो पेट भर जाता है। ये चावल आप जितना भी खा ले ये सुपाच्य है। तो चलिए एज के साथ साथ जो है ना ये आप चावल ज़रूर खाइए। और सोनाकुटी चावल है, मैं फिर से बोल देती हूँ। और यहाँ पर आज सहजन में जो है ना मुनगा फूल का मैं बचका बनाऊंगी। तो ये अभी मार्केट में भी काफ़ी आ गया है, तो ये मेरे मायके से आया है और मिस्टर वर्मा गए थे तो वहीं से लेकर के आ गए थे, तो मैं रख दी थी, थोड़ा बहुत मैं बनाई थी। तो देखिए ये जो है ना इसको अभी थोड़ा साफ़ करना है। ये फूल देखिए है ना, लेकिन इसके जो कोमल कोमल डंठल होते हैं ना तो मतलब उसका भी आप बचका में ले सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ फूल से बनाऊंगी। लेकिन इस बात का ध्यान रखिए, इसको साफ़ करने में थोड़ा सा आपको मेहनत लगेगा। ये बहुत ही मतलब जो होता है ना, फूल साफ़ कीजिएगा ना तो कई बार ऐसा होता है अंदर अंदर बहुत छोटे छोटे कीड़े भी रहते हैं। तो इसको मैं दिखाती हूँ किस तरह से साफ़ करना है। तो सबसे पहले जितने भी फूल है ना तो उसको मैं अलग से छांट के रख दूंगी और ये बड़े पतीले में ले करके और एकदम से अच्छी तरह से ये फूल को साफ़ करना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना, हम लोग मार्केट से लाते हैं ना तो इसके अंदर भी छोटे छोटे कीड़े रहते हैं, तो एकदम ध्यान से इसको साफ़ करना होता है। तो देखिए थोड़ा सा मेहनत लगता है, लेकिन ऐसे मॉर्निंग में तो मुझे टाइम नहीं मिलता है, लेकिन अगर आप ये फूल का बचका बनाते हैं तो मॉर्निंग में थोड़ा टाइम निकाल करके साफ़ कर ले। और एक बड़े पतीले में पानी लेकर के धोए। देखिए कितना अंदर से ये काला निकला है, तो आठ से दस पानी से इसे मैं धो लूँगी। और गर्मी के दिन ना सहजन किसी भी रूप में ज़रूर खाएं, और क्योंकि सहजन के जो फूल होते हैं ना वो हमारे जो हड्डी से रिलेटेड बहुत सारे रोग को ये मतलब ठीक करने के लिए काफ़ी हेल्दी माना गया है। और अगर आप बहुत ज़्यादा उम्र के हो भी जाते हैं तो आपकी जो हड्डी होती है ना बहुत दिन तक मजबूत रहेगी। और इसमें कैल्शियम फास्फोरस भी होता है और बोन्स हेल्थ को बनाए रखने के लिए ज़रूरी पोषक तत्व भी होते हैं। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। और साथ साथ यहाँ पर मेरा चावल भी हो रहा है। और अभी गर्मी में फोड़े फुंसी भी होते हैं ना तो उसमें भी काफ़ी ये मतलब बेनिफिशियल माना गया है। साथ में यहाँ पर दाल भी हो रहा है और हमेशा की तरह मेरी चाय चढ़ी हुई है। आप लोगों को पता ही होगा, जो लोग मेरे मतलब वीडियो बहुत शुरू से देखते आ रहे हैं कि मैं नहा फीच करके अभी ही मैं चाय पीती हूँ, तो साथ साथ मेरा चाय भी चढ़ा रहता है। तो आज मैं लौकी की जो है ना भुजिया ही बनाऊँगी। लौकी की भुजिया की रेसिपी मैं बहुत बार आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन बहुत सारे हमारे नए फैमिली भी जुड़ते जा रहे हैं तो बोलते हैं पूरी रेसिपी दिखाइए। कई लोग तो ऐसे होते हैं कि जो फुल वीडियो नहीं देखते हैं और कमेंट्स कर देते हैं कि इसमें क्या बनाए हैं, आप कमेंट्स करके बताइए। तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर आप लोग पूरा देखें और वीडियो को शेयर भी कर दें, मेरी रिक्वेस्ट रहेगी। ये सिंपल बिहारी थाली है, बहुत सारे आइडियाज़ भी मिल जाते हैं। जो बहुत सारी ऐसी महिलाएं होती है ना तो मतलब थोड़ा खाना बनाने में ही बहुत ये लगता है कि मैं इतना खाना कैसे बना पाऊँगी। तो बहुत सारे मैं ऐसे ब्लॉग भी शेयर कर चुकी हूँ कि मॉर्निंग से लेके भी मेरे बहुत सारे काम होते हैं, एक्स्ट्रा एक्टिविटी भी करती हूँ। तो और खान पीन के खाना पीना अगर मैं डाइट की बात करूँ तो मैं इस समय ही जो लंच थाली बनाने आती हूँ तो इस समय से ही मेरी चाय की शुरुआत होती है। तो देखिए ये सब जो होता है ना, एक शरीर मशीन की तरह होता है, उसको चलाना बहुत ज़रूरी होता है। हाँ, हेल्थ का भी मतलब आप ध्यान रखें, लेकिन मेरे ब्लॉग से बहुत सारा आइडिया भी मिल जाएगा, इसलिए बीच बीच में अपने मॉर्निंग रूटीन चाहे नाइट रूटीन भी मैं शेयर करती हूँ। तो चलिए यहाँ पर मैं फटाफट से लौकी काट लेती हूँ। तो लौकी की भुजिया मैं कई तरह से दिखाई हूँ, जीरा हरी मिर्च वाली भी भुजिया बनाती हूँ, साथ साथ यहाँ पे चाय छान लेती हूँ।
और मेरा भाई ना वहाँ से कोई आता है तो ये भेज देता है गाठिया, ये बहुत वहाँ का बोकारो का फेमस है। जो लोग बोकारो से जुड़े हैं उन लोगों का भी काफ़ी कमेंट्स आ जाता है। तो देखिए आप लोगों का भी रिप्लाई मैं ज़रूर दूंगी लाइव में आकर के, बहुत मतलब थोड़ा सा टाइम कम मिलता है ना, इसलिए आप लोग का रिप्लाई नहीं दे पाती हूँ। साथ में यहाँ पर आधा चम्मच में मेथी डाल रही हूँ और आज सूखी मिर्च के साथ लौकी का भुजिया बनाऊँगी। एक तो मैं बनाती हूँ जीरा और हरी मिर्च के साथ, तो अलग अलग जायके के साथ मैं लौकी का भुजिया बनाती हूँ, ये भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। मेरे किचन में मेरी ये मिर्च जो है ना फेवरेट फेवरेट है। बहुत सारे जो ब्लॉगर लोग भी आते हैं तो बोलते हैं ये मिर्च आपका फेवरेट कैसे है। तो देखिए इसका जायका जो होता है ना हमारे बिहारी मतलब किचन में बहुत ही आ, मतलब अलग ही स्वाद लेके आता है। साथ साथ तेल में ही मैं हल्दी डाल करके और लौकी डाल दूंगी, साथ में स्वाद के अनुसार नमक, और ढाँक दे। ये एकदम धीमी धीमी आंच पे ना पक के तैयार हो जाएगा। लेकिन जब आप हरी सब्जी बनाते हैं ना तो थोड़ा सा नमक आप कम डालें, और इससे का क्या होगा ना कि लौकी का एक अलग मतलब मीठापन स्वाद होता है जो दाल चावल के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए अब सहजन का बचका मैं बना लेती हूँ। तो देखिए बहुत तरह से लोग बचका बनाते होंगे, लेकिन ये फूल का बचका बहुत स्वादिष्ट होता है। तो जो देखिए जो मोटे डंठल है ना तो बीच बीच में थोड़ा सा रह गए हैं तो मैं निकाल दूँगी, नहीं तो ये थोड़ा सा मतलब अलग लगेगा। तो यहाँ पर बेसन की मात्रा को कम लेना है और इसका जो है ना मैं सहजन का एक अपना फ्लेवर जो है ना मैं उसको लाना चाहती हूँ, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा इसमें मसाले नहीं डालूंगी। बेसन है थोड़ा सा क्रश करके, अजवाइन मंगरेल है और थोड़ा सा मैं हींग डालूंगी, स्वाद के अनुसार नमक, हल्दी, और कुछ नहीं डालना है इसमें। अगर आप और भी जायका इसमें डालना चाहते हैं प्याज वगैरह तो डाल दे, लेकिन मैं बनाती हूँ अलग अलग तरीके से बनाती हूँ, लेकिन आज की थाली में मैं इसी तरह से बना करके दिखाऊँगी। तो देखिए इसको बना करके अच्छी तरह से मिला लेना है। बेसन की मात्रा को कम रखें क्योंकि ये जो सहजन का फूल है ना इसका अपना अलग स्वाद होना चाहिए। और किसी भी तरह से गोल भी बनाए, चपटा भी बनाए, किसी तरह से जो है ना ये इसका बचका आप बनाएं। तो देखिए ये बेसन का फूल है, बीच बीच में थोड़ा सा डंठल भी एकदम नाजुक वाला जो डंठल है ना वो भी है, तो इसको मतलब पकने के लिए भी थोड़ा सा ये टाइम चाहिए, तो इसीलिए मैं इसका जो शेप है ना तो इस तरह से मैं रख रही हूँ। और चाहे तो आप छोटे छोटे गोल गोल भी बना सकते हैं। मुझे थाली में इस तरह का बचका बनाना ज़्यादा पसंद है। जैसे मैं बैगन हो गया, पालक हो गया, तो मैं बहुत सारे जो है ना बचका की रेसिपी भी आप लोगों को थाली में दिखाई हूँ। बनाते तो सब लोग हैं, लेकिन अपना अपना किचन का थोड़ा थोड़ा जायका अलग होता है। मेरे किचन से जो मैं बनाती हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से वही दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए लौकी और थोड़ा सा ही इसका मतलब है ये गलेगा, और क्योंकि अभी लौकी भी काफ़ी ताज़े ताज़े मिल रहे हैं। मैं भी लगाई हूँ लौकी, बहुत बड़ा लत्ती हो गया है, देखिए फलता है कि नहीं। तो चलिए इसको ढाँक देंगे। और साथ साथ यहाँ पे देखिए दाल में यहाँ पे आलू भी डाल दिए हैं, तो आलू को निकाल लेंगे। आजकल मैं क्या कर रही हूँ ना कि आलू को अलग से नहीं बॉयल कर रही हूँ, इससे क्या होता है ना कि मेरा समय भी बच जाता है और आलू को छील करके ही डाले। कई बार आलू में ना, ऐसे तो मैं आलू धो करके रखती हूँ, लेकिन आलू छील करके ही डाले। और आलू में डाला गया जो चोखा होता है ना, वो उसका थोड़ा सा स्वाद और अच्छा होता है। तो चलिए निकाल लेती हूँ। बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ जाते हैं कि रोज़ रोज़ आपकी थाली में चोखा क्यों रहता है। तो ये चोखा जो है ना, बिहारी dal bhat chokha वाली थाली वर्ल्ड फेमस है और बिहारी लोग dal bhat chokha ही मिल जाए तो और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है, साथ में थोड़ा शुद्ध घी। तो यहाँ पर चोखा बनाने के लिए मैं देसी मिर्च डाली हूँ तेल में और बस और कुछ नहीं डालना है। और इसी तरह से नमक मिला करके सान दूंगी, क्योंकि सिंपल एकदम हल्दी वाला सब्जी है, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा चोखा जो है ना, ये लाल मिर्च वाला फ्लेवर वाला बना रही हूँ। साथ में जो भी दाल बनाती हूँ, बहुत बार कमेंट्स आ जाता है कि दाल का तड़का किस चीज़ से लगाती हैं। तो देखिए हींग है, जीरा है, देसी मिर्च के साथ छौंका लगाती हूँ। और ये पतला दाल मेरे यहाँ सबको पसंद आता है, इसीलिए मैं ये दाल को जो है ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाती हूँ। अगर आपको गाढ़ा खाना है तो आप लोग गाढ़ा बनाएं, और हम लोग इसी तरह का दाल खाते हैं इसलिए। तो चलिए यहाँ पर गर्मा गर्म दाल भी बन करके तैयार है, यहाँ पर चोखा भी बन गया है। तो अब जो है ना सहजन फूल का बचका भी यहाँ पर छान लूँगी। लेकिन देखिए लौकी को चेक कर लेते हैं कि ये लौकी देखिए पूरी तरह से बन करके तैयार है। और ये भी मतलब सब्जी जो है ना बहुत स्वादिष्ट लगता है और बहुत अलग अलग फ्लेवर से मैं अपनी recipe दिखाई हूँ। ऐसा नहीं है अगर बैगन है तो बैगन का भी बहुत तरीके से सब्जी, लौकी है तो लौकी की बहुत तरीके से मैं सब्जी दिखाई हूँ। और यहाँ पर चलिए इसको निकाल देती हूँ। साथ साथ देखिए इतना बर्तन है, बर्तन भी मैं क्लीन करते जाती हूँ और ये कढ़ाई को मैं जल्दी से धो लेती हूँ। बहुत बार ऐसे कमेंट्स आ जाते हैं कि बीच बीच में बर्तन धोना क्यों दिखाने लगती हैं, तो देखिए ये दिखाती हूँ कि देखिए काम का के साथ साथ अपना बर्तन भी आप क्लीन कर करके रख सकते हैं, जिसमें आपका ही काम बहुत ईजी हो जाएगा। और यहाँ पर मैं प्याजू बना रही हूँ। तो देखिए आज की सब्जी में कोई प्याज वगैरह नहीं है, तो थोड़ा सा मैं कच्चा प्याज पतला पतला काट करके थोड़ी सी हरी मिर्च, अचार का मसाला है, काला नमक है, नींबू का एक रस है, और इसमें चाहे तो और भी अचार का मसाला डालें। तो रात की रोटी के साथ बनाती हूँ तो थोड़ा सा अचार का मसाला और इसका चटक मैं कर देती हूँ, जिसमें रोटी के साथ खाने में अच्छा लगता है। तो चलिए अब सहजन फूल का बचका मैं छान लेती हूँ। और ये सरसों का तेल है ना, ये बिहारी घरों का एकदम मतलब जान है। इसका सब्जी वगैरह जो है ना बहुत स्वादिष्ट बनता है। और अगर आप लोग जो भी तेल खाते हैं तो वो तेल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बिहारी घरों में सरसों तेल में ही खाना बनता है। तो देखिए इसका अभी तो फ्लेम तेज़ करेंगे, लेकिन जब एक तरह से सीख जाए तो गैस का फ्लेम कम कर देंगे, जिसमें ये अंदर तक पक जाए। और देखिए ये आज का जो है ना प्रॉपर मेरा खाना बन करके तैयार है। तो ये धीमी धीमी आंच पर ये जब तक हो रहा है तो चलिए बाकी के बर्तन मैं क्लीन कर लूँगी और उसके बाद गर्मा गर्म थाली लगाती हूँ। थाली में और क्या क्या जायका होने वाला है वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और आप लोग वीडियो तो वॉच करते हैं लेकिन थोड़ा सा मतलब शेयर नहीं करते हैं, तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी फिर से कि शेयर भी कर दें और सपोर्ट भी करें। आप लोगों को इतना ज़्यादा मेरी थाली पसंद आती है ना, तब मुझे लगता है कि नहीं, जो भी मैं अपने किचन से जायका बनाती हूँ, सिंपल बनाती हूँ और बस वो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो देखिए अंदर तक तक काफ़ी क्रिस्पी हो गया है। तो चलिए अब मैं फटाफट से अब थाली लगाना शुरू करती हूँ और हमेशा की तरह गर्मा गर्म लगा देती हूँ चावल। चावल को लेकर के भी बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि इतना चावल कौन खाएगा, इतना चावल तो हम लोग वन वीक में खाते हैं। तो ठीक है, आप लोग खाते हैं, हम लोग बिहारी लोग जम के दाल चावल खाते हैं और दिन भर बहुत मेहनत करते हैं और हम लोग बहुत सारा मेहनत वाला काम करते हैं और भर थाली दाल चावल चोखा हम लोग खाते हैं। तो I hope कि आपका आंसर मिल गया होगा। और ये थाली में मतलब और मतलब चावल अगर कम पड़ गया तो लोग और भी लेकर के खाते हैं। तो चलिए यहाँ पर गरम चावल लगाने के बाद मैं लगा देती हूँ एकदम दाल, और दाल बहुत टेस्टी बनता है। तीनों दाल बनाती हूँ और अरहर की भी दाल बनाइए इसमें। अरहर की दाल कभी कभी ना गाढ़ा भी बनाइए तो वो भी स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए लगा देती हूँ गर्मा गर्म दाल, हींग, जीरा और देसी मिर्च के साथ छौंका हुआ। और साथ में अगर घी डालना चाहे तो घी भी डाल दें। तो उसके बाद लगा देती हूँ ये लौकी का भुजिया कह ले, सब्जी कह ले, मेथी के ये फ़ोरन वाला है, ये भी अच्छा लगता है खाने में। और साथ में लगा दूंगी चोखा। चोखा तो चोखा भुजिया तो मेरी थाली में रहती ही रहती है और डेली मैं चोखा बनाती हूँ। और बिहारी घरों में सब लोगों के घर में चोखा बनता है। जो लोग बाहर से हैं ना तो उन लोगों को मतलब बहुत सारा कमेंट्स आ जाता है। और बाहर का नहीं बोलूँगी, बिहार और देखिए सब लोगों जगह का अपना अलग अलग स्वाद होता है, हर स्टेट का अलग अलग अपने किचन में जायका बनाते हैं। मुझे बुंदेलखंडी उत्तराखंड का भी खाना काफ़ी पसंद आता है, तो मैं बिहार में रहती हूँ तो बिहार का खान पान दिखाती हूँ, बस यही एक चीज़ है। तो और उसके बाद लगा देती हूँ चोखा के बाद गर्मा गर्म ये सहजन फूल का बचका, और साथ में ये अचारी प्याज भी लगा दूंगी, ये भी अच्छा लगता है। और अभी मूली का सीज़न उतना नहीं है, मूली का सीज़न अब ख़त्म हो रहा है, तो लेकिन फिर भी मूली मैं ज़रूर लगाती हूँ जो भी सलाद। ये पत्ते जो होते हैं ना, ये भी काफ़ी बेनिफिशियल है। आज की लंच थाली बन करके तैयार है। मिलती हूँ कल एक अच्छे लंच थाली के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।